हाँ बेटा, चेस प्रॉब्लम है, चेस सभी लोगों ने देखा हुआ है। चेस बोर्ड टोटल 64 स्क्वायर्स होते हैं इसमें, यूनिट वाले वन यूनिट, इसको एक यूनिट लेते हैं तो इसमें से हमें दो स्क्वायर सेलेक्ट करना है, तो टोटल वेज कितने आ जाएंगे? 64 में से दो स्क्वायर का सिलेक्शन, यानी 64 सी टू। अब हमें प्रोबेबिलिटी फाइंड करना है। आ, पहले फेवरेबल केसेस लेना है, they are in same diagonal, ये दोनों स्क्वायर जो है एक ही डायगोनल में होना चाहिए। पहले देखें इसमें डायगोनल कितने हैं। देखिए एक तो ये डायगोनल हो गया, ये दूसरा डायगोनल, ये तीसरा डायगोनल एंड सो ऑन, बराबर है। पहला जो डायगोनल बना हुआ है उसमें कितने स्क्वायर आ रहे हैं? दो स्क्वायर आ रहे हैं, केवल दो ही है, तो फेवरेबल केस लिख लेते हैं टू सी टू, है ना, प्लस ये दूसरा जो डायगोनल है इसमें कितने हैं? तीन है, सो प्लस थ्री सी टू, ऐसे ही बढ़ा दें आगे, four C two, five C two, six C two, seven C two, eight C two. ये बड़े वाले डायगोनल तक आ गए हम, है ना। ये सबसे बड़ा डायगोनल कितने रहेंगे इसमें? एट स्क्वायर है, उसमें से दो का सिलेक्शन, तो एट सी टू। फिर क्या होगा? नहीं, पूरे डबल कैसे होंगे? अब इधर बचा हुआ है ना, तो यहां तक जो होंगे इसका डबल। ये समझ में आई बात? ये बीच में एक ही है ना ये, तो इसके इधर जो पोर्शन रहेंगे और उधर जो रहेंगे वो सिमेट्रिक होंगे, तो इसका डबल ले लिया अपन ने। तो एक ये वाला जो है ये डायगोनल, इसमें सिलेक्शन हमने कर लिए दो स्क्वायर्स के। अभी ऐसे भी डायगोनल होते हैं ना, ये वाले, ये एक डायगोनल है, दूसरा, तीसरा, वो कितने होंगे? सेम इतने ही रहेंगे जितने अभी बोर्ड पर दिख रहे हैं, है ना। तो टोटल निकालना है तो क्या होगा बेटा?
इस पूरे का डबल, ये जितना पूरा दिख रहा है ना, इन सब का डबल, ऐसा। ये समझ में आई बात? अभी जितने डायगोनल्स इस तरह से थे, ठीक वैसे ही डायगोनल ये भी रहेंगे, राइट? तो ये हो गए अपने favourable cases, total favourable cases. Calculate कर ले, कर लीजिए इसको। टू इंटू फिर twice into two C two यानी one, three C two three, four C two six, five C two ten, six C two fifteen, seven C two twenty one और eight C two twenty eight. So it is twice into again twice into, इन सब का सम कीजिए कितना आ रहा है, देख लिए ट्वेंटी वन और ये कितना है ट्वेंटी वन प्लस नाइन यहाँ तक है ना, इन दोनों को जोड़ देते हैं तो ये बनता है थर्टी, थर्टी और ये हो गया फोर्टी, फोर्टी फिफ्टी सिक्स हो रहा है, फिफ्टी सिक्स का डबल करते हैं एक सौ बारह, एक सौ बारह में ट्वेंटी एट और जोड़ दीजिए और वन फोर्टी का डबल, बराबर है। Then probability क्या आ जाएंगी, परमुटेशन में क्वेश्चन आता है तो यहाँ तक खत्म है कि नहीं। प्रोबेबिलिटी में बस एक ही स्टेप ज़्यादा होती है। क्या आएगा बेटा है two into one forty divide sixty four into sixty three divide two factorial और टू, बराबर है। इसको कैलकुलेट कर लीजिए तो आ जाएगा अपना आंसर। क्या क्या आ रहा है एग्जैक्ट आंसर लाएं इसका, कितना आएगा बेटा है, टू से कैंसिल होगा तो यहाँ पर आ जाएगा थर्टी टू, फिर टू से कैंसिल होगा तो सिक्सटीन, सिक्सटीन बचा है यहाँ पर, फिर इसमें फोर से कैंसिल कर देते हैं तो फोर कितना आएगा ऊपर थ्री आ जाएगा और फाइव है ना, नीचे कितना था फोर इंटू सिक्सटी थ्री, ये हो जाएगा फाइनल आंसर। अब बस लास्ट वाले का मल्टीप्लाई कर लो सिक्सटी थ्री इंटू फोर का। ये था अपने फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर, बराबर है। अब दूसरा है they have one vertex common, इसको नोट कर लीजिए, फिर दूसरा लिखते हैं।
हाँ बच्चों, इसका सेकंड पार्ट देखो, यह they have one vertex common. हमें दो सर्कल सेलेक्ट करना है जिसमें से एक वर्टेक्स जो है दोनों का कॉमन होना चाहिए। स्क्वायर के चार वर्टेक्स होते हैं, उसमें से एक वर्टेक्स कॉमन होना। देखो बेटा, क्या हम ये वाले V one V two square को सिलेक्ट कर सकते हैं? बोर्ड तरफ देखो और बताओ, क्या V one V two select किया जा सकता है? फेवरेबल कंडीशन में आएगा वो? नहीं। क्यों नहीं आएगा we one we to? क्योंकि इसमें दो वर्टेक्स कॉमन हो गए, नहीं आ सकता ना, इसलिए। कोई एक पेयर बता सकते हो, कोई भी एक पेयर बस, कि इसका एक वर्टेक्स कॉमन है, ऐसा नाम बोलो। We to H two, सही है, very good. V two H two का एक वर्टेक्स कॉमन है, ये वाले है कि नहीं? ये कॉमन वर्टेक्स हो गया इसका। और कोई एक उसी में वहीं पर ये वाला V one H one and ये we to H two, इसका नाम क्या है? We to H one, इसका नाम है वी वन एच टू। दोनों एक साथ जहां पर इंटरसेक्ट हो रहे हैं, ऐसे ही नाम में क्या रखा है। हाँ बेटा, कितने मिले यहां पर अपने को अभी तक? दो मिले हैं, है कि नहीं? दो मिले ना, एक ग्रीन वाला एक रेड वाला। चार सेल नहीं है ये, मतलब अपने फेवरेबल कंडीशन बोल रहा हूं। अपनी फेवरेबल कंडीशन कितनी हुई? दो। हमें दो सेल सेलेक्ट करने थे, दो स्क्वायर सेलेक्ट करने थे जिनके वन वर्टेक्स कॉमन है। तो एक सिलेक्शन ये हो गया, दूसरा सिलेक्शन ये हो गया, राइट। तो हमने क्या किया अभी तक के दो वेज निकाले अपने फेवरेबल वे, टू वेज, है ना। और उसके लिए जो है, जो स्क्वायर हमने सेलेक्ट किया है, ध्यान से देखो उस स्क्वायर को, ये टू बाय टू का स्क्वायर है, है कि नहीं? टू बाय टू का स्क्वायर।
ये जो है टू बाय टू का एक स्क्वायर है जिसमें हमारे फेवरेबल वेज मिले हैं टू, राइट। तो टू बाय टू के हम कितने स्क्वायर देख सकते हैं इस पूरे चेस बोर्ड में, बस इतनी सी प्रॉब्लम है, ये हो जाएँगे टोटल वेज, है कि नहीं, जितने भी आप देख सको टू बाय टू के। तो करना क्या है हमें, टू बाय टू के देखते हैं, टू बाय टू के स्क्वायर्स लेना है, यही अपने फेवरेबल वेज होंगे ना। देखो एक तो ये जो दिख रहा है ये वाला, आ, इसको मैं ऐसा नाम दे देता हूं horizontally V one V two, दूसरा आएगा we to we three, है ना, फिर V three V four, V four V five, last वाला कौन सा होगा वी सेवन we eight. तो कितने मिले ऐसे, सात, सात मिले ना, हाँ अभी सात मिले है ना। ओके, उसके बाद में आप यहां से शुरू कर सकते हैं इन दोनों से, सही बोल रहे हैं है ना, कितने आ जाएँगे बेटा, यहां से स्टार्ट करते हैं तो इसको लेकर, है ना, इसको फिर आगे बढ़ाओ ऐसे ही, तो वो भी सात मिलेंगे। तो ऐसे सात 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 करते हुए कितने आ जाएँगे, सेवन का स्क्वायर। क्लियर है सबको? और मल्टीप्लाई बाय टू, टू से क्यों मल्टीप्लाई, दो मिल रहे हैं ना एक में, मतलब जब हम एक सिलेक्शन ले रहे हैं तो उसमें अपने फेवरेबल वाले कितने मिल रहे हैं अपने को, दो मिल रहे हैं जो अपने फेवर के थे, है ना। सो प्रोबेबिलिटी क्या आ गई, अब तो हो गया क्वेश्चन खत्म। Two into forty nine divide sixty four C two, यानी sixty four into sixty three divide two, सात से कैंसिल हो रहा है यहाँ पर नाइन, ये फोर से कैंसिल हो जाएगा, सिक्सटीन इंटू नाइन, तो ये हो गया अपना आंसर सेकंड क्वेश्चन का। ये नंबर ऑफ स्क्वायर्स जो फाइंड करते हैं ना उसमें भी काम आती है बेटा मेथड, है ना, जो अभी दिख रहा है आपको, पढ़ चुके हैं हम लोग। हाँ बच्चों, इसका थर्ड पार्ट देखते हैं अब। They have one side common, लगभग सेम ही है।
यदि हम टू बाई टू का ये वाला स्क्वायर एक चूज कर लें तो इसमें ये पहले जो दो स्क्वायर हैं, ये वाला और ये वाला, इसमें ये वाली एक साइड कॉमन हो गई, एक ही साइड कॉमन है बस, है ना। तो ये दोनों स्क्वायर हम सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद में इसको और इसको देखें, ये रेड और ग्रीन को, तो इसमें ये वाली एक साइड कॉमन दिख रही है। सिमिलरली इन दोनों को देखें, ये वाला रेड और ये ग्रीन, तो यहाँ पर भी हमको वन साइड कॉमन दिखाई दे रही है और इन दोनों में भी एक साइड ये वाली कॉमन है। तो यदि हम टू बाई टू का एक स्क्वायर बनाते हैं ये वाला, तो इसमें अपने को कितने अपने फेवर के लोग मिल रहे हैं? चार। क्लियर है सबको? एक ये, दो, तीन और चार। तो टोटल सिलेक्शन कितने आ जाएंगे बेटा? ये टू बाई टू के स्क्वायर्स बनाना है। टू बाई टू के स्क्वायर्स हम देख चुके हैं लास्ट क्वेश्चन में कितने होते हैं, सेवन इंटू सेवन। बस चेंज क्या होगा यहाँ पर टू की जगह कितना आ जाएगा अभी, फोर। क्लियर है ना सबको? क्योंकि उस टू बाई टू के स्क्वायर में वन साइड कॉमन वाले फोर स्क्वायर है, बराबर है। ओके, सो प्रोबेबिलिटी क्या आ जाएंगे अभी, ये जो हमने टू इंटू फोर्टी नाइन लिखा था इसकी जगह क्या आएगा, फोर इंटू फोर्टी नाइन, बाकी सब सेम ही है। सो आंसर में इंटू टू आ जाएगा, यानी फाइनल आंसर होगा seven upon eight into nine, seven by seventy two.